नमस्कार, आप देख रहे हैं Desh Rojana. मैं हूं बेनजीर हाशमी। बुलेटिन में शुरुआत करेंगे दिन भर की खास सुर्खियों के साथ, फिर बात करेंगे हरियाणा की ताज़ा खबरों की। बाबा सिद्दीकी के बेटे जिशान एनसीपी अजित गुट में हुए शामिल, बांद्रा पूर्व से लड़ेंगे चुनाव। कहा शिवसेना उद्धव और कांग्रेस की फितरत में धोखा। तेरह राज्यों की सैंतालीस विधानसभा सीटों पर होंगे उपचुनाव। कांग्रेस यूपी पंजाब में चुनाव नहीं लड़ रही, एमपी में शिवराज की सीट पर नामांकन। चंडीगढ़ में एनआईए की कार्यवाही, गुरपतवंत सिंह पन्नू की तीन संपत्तियां कुर्क की गई। रद्द हुई राजस्थान की सरकारी भर्ती परीक्षा, नोटिस जारी, अब दोबारा लिया जाएगा एग्जाम। भर्ती परीक्षा में हुई थी नकल। बंगाल की खाड़ी से उठा चक्रवाती तूफान दाना उड़ीसा के तट से 110 केएमपीएच की रफ्तार से टकराया। आज तूफान की लैंडफॉल प्रोसेस हुई खत्म। अहमदाबाद में 50 बांग्लादेशी हिरासत में, 200 से की जा रही पूछताछ, अवैध रूप से रहने पर की गई कार्रवाई। तो ये थी दिन भर की ताज़ा सुर्खियां। बात करते हैं हरियाणा की खास खबरों की। हरियाणा विधानसभा का सत्र आज शुरू हो गया है। राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय सब, ने सबसे सीनियर विधायक रघुवीर कादियान को प्रोटेम स्पीकर की शपथ दिलाई, जिसके बाद कादियान ने और अन्य विधायकों भी शपथ दिलाई। शपथ लेने वाले विधायकों में 40 विधायक ऐसे रहे जो पहली बार शपथ ले रहे थे। इनमें भाजपा के 23 और कांग्रेस के भी 13 विधायक शामिल रहे। हरियाणा विधानसभा में विधायक पद की शपथ समारोह में मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी, कैबिनेट मंत्री अनिल विज, अरविंद शर्मा भी पहुंचे। शपथ समारोह के दौरान विधायक हरविंदर कल्याण और आदित्य सुरजेवाला ने विधायक पद की शपथ ली। करनाल के घरौंदा से बीजेपी विधायक हरविंदर कल्याण हरियाणा के विधानसभा के नए अध्यक्ष बन गए हैं। दरअसल आज सीएम नायब सैनी ने उनके नाम पर प्रस्ताव रखा, जिसे सर्वसम्मानित से पास कर दिया गया। हरविंदर कल्याण विधानसभा के अठारहवें अध्यक्ष होंगे। आपको ये भी बता दें कि कल्याण लगातार तीसरी बार चुनाव जीतकर विधानसभा पहुंचे हैं। उनकी जीत के बाद से ही उनकी सरकार में शामिल होने की चर्चा हो रही थी, लेकिन मंत्रिमंडल गठन में उनका नाम नहीं आया, जिसके बाद उन्हें अध्यक्ष बनाने की चर्चा तेज हो गई और आखिरकार पार्टी हाईकमान ने उन्हें अध्यक्ष बनाने का फैसला लिया। हरियाणा पुलिस की कार्यप्रणाली और सकारात्मक पहल को समझने के लिए जर्मनी के प्रतिनिधिमंडल और सांसद राहुल कुमार गुरुवार को हरियाणा पहुंचे। इस दौरान सांसद और प्रतिनिधिमंडल ने पंचकुला पुलिस मुख्यालय का दौरा किया। आपको बता दें कि साथ ही इंटरनेशनल लेवल पर क्राइम कंट्रोल पर विस्तार से चर्चा भी की। जर्मनी के प्रतिनिधिमंडल ने हरियाणा पुलिस की ओर से अपराध नियंत्रण को लेकर किए जा रहे कामों की प्रशंसा की।
दरअसल जर्मनी के प्रतिनिधिमंडल और सांसद हरियाणा पुलिस की कार्य प्रणाली को समझने के लिए पंचकुला पुलिस मुख्यालय पहुँचे थे। इस दौरान उन्होंने डीजीपी शत्रुजीत कपूर से डिजिटल तकनीक के ज़रिए अपराध कंट्रोल करने की रणनीति पर चर्चा की। साथ ही आपातकाल हेल्पलाइन नंबर, पारंपरिक और आधुनिक अपराध के स्वरूपों और साइबर अपराध रोकने के लिए भविष्य की चुनौतियों से निपटने की रणनीति के बारे में भी जाना। हरियाणा पुलिस की क्राइम कंट्रोल की नीति से जर्मनी के प्रतिनिधिमंडल काफ़ी प्रभावित हुए। पंजाब में धान की धीमी खरीद के विरोध में जगह जगह लगने वाले जाम का असर अंबाला में भी देखने को मिल रहा है। आपको बता दें कि ट्रैफ़िक पुलिस ने वाहन चालकों की परेशानी को देखते हुए रूट डाइवर्ट कर दिए। दरअसल एक और जहाँ शाहबाद से शाह चौक व शाह से होकर पंचकुला की तरफ़ तो अंबाला सिटी बलदेव नगर के पास से पंजोखरा साहिब से होकर पंचकुला की तरफ़ से रूट डाइवर्ट कर दिया गया। बैरिकेड्स लगाकर वाहन चालकों को पुलिस अधिकारी डाइवर्ट मार्ग के बारे में जानकारी भी दे रहे थे। दरअसल आपको ये भी बता दें कि संयुक्त किसान मोर्चा एसकेएम ने अपनी मांगों को लेकर मुख्य मार्गों को रोकने का ऐलान किया था। किसान संगठन का कहना था कि बार बार मांग उठाए जाने के बाद भी धान खरीद कार्य में कोई सुधार नहीं हुआ। किसान द्वारा सुबह 11 से दोपहर तीन बजे तक ये जाम लगाया गया। तो ये थी दिन भर की ताज़ा सुर्खियों के साथ हरियाणा की खास खबरें। कल फिर होगी मुलाकात ऐसी ही खास खबरों के साथ। तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Desh Rojana. नमस्कार।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।